परम सन्मानियो गुरु रूप गुरु खाल्सा सासंगत जी वाहे गुरु जी का खाल्सा वाहे गुरु जी की फते प्यारी सासंगत जी शिरी गुर्णानक देवजी दी जीवन साखी दास आप जीनू शिरी गुर्णानक प्रकाश ग्रांथ विच्चों सुना रहा है जेड़ी के पाई बाला जी ने शीरी गुरु अंग देवजी नू सुनाई सी पाई बाला संदू जी आपने हाथ वेच तुम्बी फड़ देशान ते लाकनाल लंगोटी बांदेशान जिसम ते कंबली पौँदेशान ते सेर ते सफेद टोपी पौँदेशान दाड़ा ओना दा चेटा सी लंबा सी ते एकसार सी अपने देल वेच हर वकत शीरी गुरु नानक देवजी दा ते आंतर देशान ते हमेशा ओना दे चर्न कमलानू बंदना करदे रेंदेशान जिस तरह पाई बाला जी ने शीरी गुर नानक देव जी दा सारा इतिहास शीरी गुर अंगा देव जी नो सुनाया ओस तरह ही दास आप जीनों सर्वन करवा रहा है कल युग अपने करूर रूप विच पूरे जोरांते सी पाप ने बड़ा प्यानक रूप तार्न किता होया सी पाप के बहुत वद्या होया सी जिस तरह के आजकल वद्या होया है काल पैजन्दा सी ते अजीबों गरीब दुर कटनावा आम वापर निया साथ मलेशा दी हकूम वद्रही सी महम्मद अपन्थ बहुत वद्रहा सी पाप रूप मलेश गरीब पर जाते जुलम कर रहे सान गव गरीब अन्याई मौते मारे जा रहे सान राजे बड़े पैड़ी बुद्धी वळे ते मेले हो गे सान लोकानू चंगे कम करंतों रोक्या गया सी मंत्री खोटी बहुत दोष्टता जुए बाजी बखीली दोख संताब एह सारे सिंग का राक्षणी दे पुतर राहुसमान हो गया सान ते तरम पूरण माशिदा चंद्रमा हो गया सी ओस वगत दे राजे किसे दिभी फर्याद नहीं सी सोनती काजी लोग रिश्वत लेके चुठे अनु सचा बनादे सान ते सचे नया देंदा ना नहीं सी लेंदे पुन करम कमजोर हो गये सान ते पाप करम तकड़े हो गये सान गरिबानु लुटया जा रहा सी जड़े टलियां खड़का के मंगन वाले गौर जन्नी स्रेवडे हुन्दे हन ते दिगंबर जड़े जैनिय पने होए हन पर प्रबुदी पक्ती तो बगैर ओ मालक तों विछडे होए हन शास्त्रां बारे ब्रह्मन हमेशा लड़ दे रेंदे सन ते आपस विच बड़ा फसाद कर दे सन पंडत यानि के पैरेदार आप ही जोरी करी जांदे सन फिर करदी रखवली कौन करे राजेतां प जगत विच कोई प्रेम पाव नहीं सी तर्ती पै नाल पैपीत हो गई इस तों बाद तर्ती ने बड़ी अधीनता नाल बेंती कर दे होए प्रमात्मा दी अराधना किती ते अराधना करंतों बाद तर्ती ने प्रमात्मा नु किहा हे परमेशर प्रभू तुसी अनाध हो त यह दिना दे प्यारे प्रभु तुसी सदा दिना ते दया कर दे हो। यह दिना दे स्वामी तुसी गुप्त ते प्रितपालक हो। कल युग दे समे पाप फैल गये हन। होन मिथो लोकाँ दे पाप दा पार समालया नी जन्दा। उन बहुत ओखा ते दुखदाएक समा आ गया है उन प्रभु जी तो अड़े आस्रे तो बगैर मैं जीवत नहीं रह सकती सा संगजी सत यूग विच चार पैर सन त्रेते विच तेन रह गए दौपर विच दो रह गए ते कड़यूग विच केवल एक पैरते ही यह तर्ती ठीकी होई है सो तर्ती ने बेंती किती के कड़ युगदा समा पाप रूप है इस करके मेरे उपर बहुत पार प्या होया है मैं थो होन एक पैरते ठीक्या नहीं जन्दा तो अड़े आस्रे तो बगैर मैं होन थेर नहीं रह सकती हे एकंकार वाहिगुरू तुसी मेरी बेंती सुनो थेर होन वास्ते मैंनों आस्रा दियो सो सा संगजी इस तरा जोती सुरूब वाहिगुरू ने तर्ती दी दुख परी फ्रयाद सुनी ते इस तरा सुखा दे दाते ने तर्ती दी पुकार सुन के सोच विचार कीती वाहिगुरुजी सोचन लगे के इस काम वास्ते पहला भी मैं बहुत पैगंबर पे जे पारो तर्ती उते जा के अपना ही पंथ चला लन दे हन ओहो एहे पोल ही जान दे हन के मैं ओननू केस काम वास्ते पे जैसी सारे अपना अपना मत चला लन दे हन किसे ने भी नाम दी महमादा परचार नी किता ते प्रेम प्यार दी रीत नी चलाई एंजी विचार के जगत दे कारण वाहिगुरू जी बोले तर तिनू मैं आस्रा दियांगा ते ओहो आस्रे वाली होईगी ज़ाद नाम की इरतन दा परवाय चल पएगा ता तेनू भी आस्रा मिल जाएगा एसलई मैंनू होण आप ही जग वेच परगठोना चाहिदा है मेरे बगयार होर कोई उपा नी हो सकता एस तरा तरमदेकार ने तरतीनू ती रईदता ते केहा मैं तेरा आस्रा बणके सब दुखादा नाश कर देयांगा अकाश दी मिठी बाणी सोणके मोखनू मोल यानवली तरती आपने देल वेच बड़ी खोश होई जगत वेच शीरी रामचंदर जीदी कोल कलंक रहित है तरतीनू अनांद देन वाले चंद्रमा वर्गे शीरी गुर नानक देवजी सुन्दर बेदी कोल वेच परगट होई एकंकार वहिगुरू जी आप सत्गुरू दा अनुपम रूपतार के इस दुनिया वेच परगट होई राद रूपी पैडियां रसमा, रीता, कली काल दा हनेरा, तारे, पखंडी समाज, ते होर मत, इंदर, ते महुम्मद राज, सच दा चंद्रमा चडन नाड अलोप हो गए तेज बरतावले शिरी गुर्णानक देवजी जदो परगठ होई, ता बाल वस्था दा सूरज, उनानू लेण वास्ते आया जदो शिरी गुर्णानक देवजी दा प्रकाश होया, ता संत ते कंवल, उनानू देखके खेड गए दंभिया, पखंडिया, ते उल्लुआनू, पाव मूर्खानू बड़ा दुख होया, पर सिखते दास बहुत सुख्यारे हो गए एस तरह प्रभु पक्ती दी लहर, जगत विच परकाशमान होई, ते सिखा दी आलसा ते अविद्यादा नाश हो गया सो एस तरह शिरीकुर्णानक देवजी ने तरम तर्ती ते तीरज दे हितवास ते बेदी कोल वेच अवतार तार्या, एस तर्ती ते एक तलवंडी नामी नगर सी, चारे वर्ना दे लोग ब्रामण, खत्री, वैश ते शुदर एस नगर वेच रिंदे सां, एस नगर दे चा पर दे एर्द गिर्द, किले वांग एक उच्ची दिवार बनी होई सी, जेडी के मजबूती वेच पहार दा मुकाबला कर दी सी, नगर वेच कारबड़े सुंदर बने होई सां, एसे नगर वेच वन्ज वपार भी होंदा सी, ते सारियां दुकाना, सौदे नाल, परियां ह कार रहे सां, चत्र मनुखां दी वेद मार्ग नाल प्रीत हुंदी है, ते शुदर सारेयां दी सेवा कार रहे सां, सारे ही अपना-पना कम, बड़ी कुशलता नाल कार रहे सां, सारे मनुख अरोगता सहित, पर सनता नाल विचर रहे सां, शस्तरतारी बेदी बंस वेच वास कीर्थी काइम हो जुकी सी ओनानों ओथे रंद्यानों बहुत समा हो गया सी एक ओथे बाबा शेवराम जी सान जेड़े बाबा काडू मैता जी दे पिता जी सान ओशे कोल वेच पैदा होय सान जेड़े के ओथे ही रंदे सान जिन्ना दी बिर्ती बड़ी शान ते सुखम सी ओनाने रजोगुणी तमोगुणी गुजरान छड़ दती सी हिंसा रहत हो के ओनाने शस्त्र हथों छड़ दते सन ते माया दे मालक वाहिगुरू दे चर्न कवलादी शरन लेया रखी सी ओना दी तरमपतनी दा नाम बनारसी देवी सी जीनाने पती ब्रत तरमनू पका ते द्रेड किता हया सी ओना देकार दो सदाचारी पुत्राने जनम लेया वड़े दा नाम कालू सी ते छोटे दा नाम लालू सी बाबा कालू जी शोब कर्मा वाले बड़े वड़ पागी सन ओ पकतीनू तार्न करदे सन ते आपने तरम वेच पके सन ओनाने सारे जापताप वर्त नेमाद कईया जनमा वेच कीते सन इस जनम वेच ओना दी इच्छा सी के ओना देकार ग्यानदा कार विश्नुदा अवतार रूपी पुत्तर जनम लवे अपने हिरदे वेच ओनाने ए संकल्प तार्या सी ते थोड़े कुणा ते ही ओ पकतीय दीन प्रसन रेंदे सन सा संगे जी हिंदू तरम वेचे विश्वाश है के वाहिगुरू दा सर्गुण सुरू विश्नुपगवान है जिसने अपने तेई अवतार तारेहन ते चोविवा अवतार हले ओना है शिरिकुर्णानग देव जी तो पहला हिंदू तरम ही सी सो इस तरह बाबा काडू जी अपने तप समे ए अरदासा कर दे रहे के हे वाहिगुरू मेन्नू गरीब ते गोणहीन जानन ता मेरे कार सूर जाती जा मचीद रूबे चाजन कशोनियाद बोद रहत जातां को जातां वेच जन्व लेा है जेस बारे सारा जग जानता है सा संगजी बाबा काडू जी ने पिछले जन्वा वेच बहुत पक्ती कीती वाहिगुरू जी ओना दी पक्ती दे बड़े परसान होय ते परसान होके ओना ने बाबा काडू जी नू वर्मंगन वास्ते केहा ना बाबा काडू जी ने वाहिगुरू तो ए मगया के तुसी मेरे कार जनम लगो पर मात्मा ने बाबा कालू जी नू कहा के कालू जी मैं आवा गा जरूर परत अनुपता नहीं लगेगा सो इस तो उप्रंथ कुझ समा बीत्या जगदे दाता ने बाबा कालू जी दी अतप्रीत देखके ओनादेकार परकाश लेन दा संकलब बना लिया पाव एकंकार तार नेज रूपा प्रगटे सत्गुरू रूप अनूपा पाव देह नेरेनू दूर कारणवास ते प्रभु जिने आप जगद वेच ओन बारे सोचया ते जगद राजे ने एस तरह दा विचार बढाया के मैं बाबा कालू जी दा पुत्तर हो जावा जदो जगदे स्वामी दे जगद वेच ओन दा समा नेडे आ गया ता जड़े टेड़े व्यक्ति सन ओ सारे सिद्धे हो गए पाव जड़े कठोर सन ओ भी सरल हो गए एस तरह जाद दस महिने बीत गए सर्द रुत्त दा चंद्रमा परकाशया सारा काश तारे नाल एंज सुबायमान हो गया जिमें जग्यासू दे हिर दे अंदर नेग चलनी दे गोण चमक रहे होन बदल पाणी रहे थो के अपने देशानू जान लगे जिमें सतसंगत वे जान नाल कलेश चले जान दे हन कतक महिन्य दी पूर्ण माशीनू हरीदे कीर्तन माग चादनी परकाश मही होई सम्बत 1526 जगदे पाशा ने अवतारता रया अचन चेथी सारे खुश्यादा प्रवा उछाले मारन लगा इंज क्यों होया एह कोई भी जान ना सक्या तर्ती ते अकाश ते वसन वाले सारे जीव कदे ना ना शोन वाले प्रमातमा दा सिम्रन करके मंगला चरन का रहे सन ओना ने अपने हता विच फाड के सांख बजाए ते मोखतों जय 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 दे बचना दा उचारन कीता देवत्या ने बिलके चन्दन कसाई ओस वेच फिर केसरते कपूर मलाया ओस मिश्रन नूँ ओ फिर बाबा कालुजेदे कार जाके छड़कन लगे कलब रिच दे फुलना दे बुका दे बुक अर्शातों वर्षोन लगे चंगी कोल्दिया इस्त्रिया दाईया बढ़के सेवा करन लई बाबा कालुजेदे कारवल लाईया सरफ स्रेष्ट इस्त्रिया ने परसूता बढ़के अत्सुख प्राप्त कीता जेड़े आठ दीवे जाग रहे सन ओना नो तुसी ग्रया समझो ओना दीवें दी रोशनी ओधों काट गई जदर शिरी गुर्णानक देव जीदा प्रकाश होया जनम समे कॉमल बाल हसर आसी शगन को शगन जाने अनी सी जा सकदा और सारे बालक जनम समे रोंदेहन पर इह अस्चर्ज बालक हसर आसी जिम्हें के बड़ा अनंद माण रहा हुए थोड़ी बुद्धी वाली दाई के में समझ सकदी है के इस सुन्दर बालक नू जनम मरंदी पीड नहीं है पाब ओह जनम मरंदियां पीडां तो रहत है एस तरह दाई ने दौड के बाबा मैता कालू जी नू एक खुश खबरी सुनाई के तो अनूबदाई होवे बड़ा अनंद मंगल होया है तो अडेकार सुन्दर पुतर आया है होण अनेक तरह दे मंगल करो जोदो मैता कालू जी ने पुतर दे जनम दी खबर सुनी ता अना ने मान वेच बड़ा सुख प्राप्त कीता जिमें जनम दे कंगाल देकार कलब रिच ओग पया होवे ओना ने हिर्दे वेच इन्नी खुशी अन्भव कीती छेती ही जाके बेदा दी रिती अनुसार कपड़ें समेथ इशनान कीता फिर परमेशर वाल ते आंतर के समाधी लाके बैठ गए ते दोमे हाथ जोड़ के बंदना कीती इस तरह सत्गुरु जी ने इस जगत वेच अवतार ता रहा जिनाने इस तरती ते पगतानु सुखी किता होईया पुला चुकादी खेमा बक्षो जी दासनु आगया देओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते